वाई रुको, सुबह से कहां गाया थे? और फोन क्यों स्विचर भारा तुम्हारा? बैटरी डाउन थी इसलिए सुबह सुबह छे बचे ये कहके निकले थे कि क्लोजिंग चल रही है ओफिस जल्दी जाने मैं ओफिस ही कहा था जूट मत बोलो अरे मैं जूट नहीं बोल रहा सुबह निकला तो मैं ओफिस के लिए ही था तीन बार फोन कर चुकी हूँ मैं ओफिस में सचच बताओ का गए थे और ये बैट किसका है तुम्हारे कोई हिस्तेदार तो नहीं आ रहा है न? अरे बोलने दोगी तब बताओंगा न? अब बोलो सुन रही हूँ मैं कलरत मा और भावी का जगड़ा हो गया भावी ने कह दिया कि अगर इस घर में रहना है तो मेरे हिसाब से रहना होगा भावी ने भी भावी को कुछ नहीं बोला सुबह मा ने मुझे फोन किया यह सब सुनकर मुझे रहा नहीं गया और मा को लेने गाव चलाएं क्या तुम मा को यहां ले आए और चोटे भाभी के पास चोड़ देते इस हालात में इन्हें चोटे भाभी के पास चोड़ना मुझे ठीक नहीं लेगा इसलिए अपने साथी बैला है और ये चली भी ढी ये भी नहीं सोचाए कि ये हमारा किराय का मकान है और शेल में रहने का खर्च पता है ना अरे गाउं में बड़े भाई का खुद का मकान है खेती बाड़ी भी करते है और क्या हो गया अगर भावी ने कुछ कह दिया तो यार एक आदमी का कितना खर्चा बढ़ जाएगा मां हमारे साथ ही रहेंगे लेकिन वस कुछ देगा हम बाद में बात करते हैं हाँ इस घर में मुझे बोलने का हक तो है यह नहीं अब बस भूख लगिया खाना लगाओ खाना ने बनाया मेने वो सुबह के चावल रखे थे मैंने खा लिये तुम देख लो तुम्हे अपना और मां का क्या करने मैं सोने जा लियू आया मता मा तुम हमन तुम मेरी मा को लेने गय थे हाँ तो तुम्हें क्या लगा इसको रगा कैके Ouकने मा को ले अयाया तो चिंता मत कर बैटी मैं तेरे हाँ जाडा दिन नहीं रहूंगी अमा तुम्हार dit क्यों ग़रे हुथ है वे तुम्हारे ही कह रहा है वेटे Summit इसमें तेरी कोई गलती नहीं है हमारी है हमहेशा लड़कों को दोस्त देते हैं और कहते हैं कि सादी के बार बेटें को प्राय हो जाते में और में पेटियां अप लेकिन ये बुल जाते हैं कि बेटों को पाया करने गड़ाओ एक ने यहीर की शेया है अगर हमारी बेटी किसी के बेटे को पराया करेगी तो किसी की बेटी भी हमारे बेटे को पराया करेगी करे परेछी काकर 蛍डरा करेगी झाल